तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, उसमें आदमी कर सकता है इमरजेंसी में कि पानी और coolant एक साथ मिला के और डाल सकता है, ठीक है, उसके अंदर जाता है। जैसे कि आप जब इंजन गर्म होगा तो यहाँ जो इसका जो ढक्कन हो, यहाँ पे आप लोग दिखाई देता होगा, एक यहाँ पे उस कोने पे, उस कोने पे देखिए वो डब्बा। दोस्तों जैसे कि एक हमारे सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम है अशरफ अली, आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है। इनका एक सवाल है कि मेराज भाई 3 टन Forklift में जो रेडिवाटर होता है उसके अंदर coolant और पानी कितना पड़ता है, वो जानना चाहते हैं ये बात कि coolant हो या पानी हो कितना पड़ता है उसके अंदर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इसी टॉपिक बात करने वाला हूं और बहुत सारी जानकारी आपको मिलने वाला है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा, ज़्यादा आपका समय न लेते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। हाय हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप सब जहां भी कहीं होंगे स्वस्थ मस्त अपने काम में व्यस्त होंगे। दोस्तों देखिए, ये जो 3 टन का Forklift होता है ना, सबसे पहले जो पहला बात है हमारा, जो पहला पॉइंट है, ये आप लोग कभी भी ध्यान में रखिएगा और समझिएगा कि मेराज भाई आप लोगों को क्या बता रहा है, ठीक है। हमेशा मैं बोलता रहता हूँ कि इल्म बांटने वाली चीज़ भी होती है और लेने वाली भी चीज़ भी होती है। अगर आपके पास इल्म है, अगर आपके पास इल्म है तो इस इल्म को दूसरों में बांटिए, ठीक है। अगर कोई इल्म बांट रहा है तो उसको आप उस इल्म को अपने अंदर हासिल कीजिए, लीजिए, ठीक है। दोस्तों देखिए, जो 3 टन का Forklift होता है वो Forklift एक जैसा सब नहीं होता है, हर कंपनी का अलग अलग, ठीक है ना। जहां भी आप देखेंगे, कहीं वोल्वो का भी आता है, कहीं टोयोटा का आता है, कहीं हुंडई का आता है, कहीं टीएनसी का आता है। दोस्तों बहुत सारा Forklift है, बहुत सारी कंपनियां हैं और अपना अपना प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करेंगे टोयोटा हो या कोई भी अदर कोई भी Forklift हो, सबका एक अलग अलग रेडिवाटर बनाता है कंपनी, सब में एक जैसा रेडिवाटर नहीं लगता है। हाँ, सब छोटा ही होता है, इसलिए कि छोटा Forklift है तो छोटा ही इसके अंदर रेडिवाटर भी लगता है। दोस्तों अगर बात कर ले हम कि इसके अंदर पानी कितना पड़ता है, ठीक है, इसके अंदर पानी कितना पड़ता है, तो इसके अंदर दोस्तों पानी अगर हम बताएं तो किसी में 8 लीटर लगता है, किसी में 10 लीटर लगता है, ठीक है। ये मैं पानी बता रहा हूँ आप लोगों को, लेकिन दोस्तों एक बात और है, एक बात और है कि ये जो भाई पूछे हमसे सवाल कि रेडिवाटर में coolant एंड पानी कितना पड़ता है, तो बहुत जगह दोस्तों ऐसा होता है ना, जैसे कि इंडिया के अंदर अगर हम इंडिया की बात कर लें, यहाँ पे तो हमने कहीं नहीं देखा है, लेकिन अगर हम जो हमने पढ़ाई भी किया, ठीक है ना, उसमें भी हमको नहीं बताया गया ये चीज़ें, ठीक है। जो बताया गया वो भी मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में, लास्ट तक बने रहिए आप लोग। <clears throat> देखिए इंडिया में अक्सर आप देखेंगे तो आदमी क्या करता है ना कि एक चाय लेगा तो उसमें दो जगह कर देगा, दो लोग पी लेंगे। सेम इसमें क्या होता है ना कि coolant आदमी लेता है ना coolant, तो coolant लेके कुछ, यानी मान लीजिए अगर इसमें 10 लीटर coolant लग रहा है तो क्या करेंगे लोग कि 5 लीटर coolant लेंगे और 5 लीटर पानी उसको एक ही मिक्स कर देंगे, उसका उसके अंदर डाल देंगे। वो भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हम गल्फ कंट्री में अगर हम काम कर रहे हैं तो मैं कहीं भी देखा हूँ और मैं खुद भी करता हूँ ऐसा, मैं पानी नहीं डालता हूँ, केवल coolant ही डालता हूँ, ठीक है। इसलिए coolant के अंदर एक सेम वो पानी ही होता है, लेकिन स्पेशल coolant उसको बोलते हैं, इसलिए उस, उसके अंदर एक कुछ केमिकल मिलाया जाता है जो रेडिवाटर के अंदर, मान लीजिए रेडिवाटर से अगर आप डालते हैं coolant, तो वो रेडिवाटर होके आपके इंजन के अंदर जाता है, जो टैपिक कवर होता है, टैपिट कवर, उसके अंदर जाता है दोस्तों, ठीक है। तो उसमें क्या होता है ना कि जब वो जाता है पानी तो उसके अंदर भी जंक नहीं बनाता है और रेडिवाटर के अंदर भी जंक नहीं बनाता है, ठीक है। वो एकदम क्लियर रखता है। जंक यानी जंक पकड़ेगा लेकिन इतना जल्दी नहीं जितना पानी से पकड़ता है, ठीक है। पानी से जंक रेडिवाटर के अंदर और जो इसका जो टैपिट होता है, जो टैपिट कवर, उसके जो नीचे जो ब्लॉक होता है पानी जाने के लिए, जो इंजन को ठंडा करता है, वो भी बहुत जल्द उसके अंदर जंग पकड़ लेता है। तो उसी जंग को न पकड़ने के लिए, पकड़ता तो coolant से भी है लेकिन वो बहुत टाइम के बाद पकड़ेगा, पंद्रह साल बीस साल के बाद ऐसा धीरे धीरे पकड़ना शुरू करेगा, ठीक है। अगर आप पानी कभी नहीं डाले हैं तो, केवल अगर coolant डाल रहे हैं तो, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग इसके अंदर coolant डालते हैं, केवल coolant ही डालना चाहिए, पानी नहीं मिक्स करना चाहिए। अगर पानी मिक्स कर लो तो कोई बात नहीं है, लेकिन वो क्या होता है ना कि इमरजेंसी होता है। मान लीजिए कि हमने इसको खोला हुआ है, अब मेरे पास पाँच ही लीटर है, एग्जाम्पल के तौर पे पाँच लीटर ही है। अब मुझे जान अगर कहीं लेने जाना है तो हमारा जहाँ पे मैं हूँ, ठीक है, वहाँ से हमको पचास किलोमीटर या सौ किलोमीटर दूर जाना पड़ेगा लेके आने के लिए। तो उसमें क्या करेंगे कि हमारे काम का भी जरूरी है, तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, उसमें आदमी कर सकता है इमरजेंसी में कि पानी और coolant एक साथ मिला के और डाल सकता है, ठीक है, अपने काम को करने के लिए। बाद में आप जैसे कभी कम होता है कोई चीज़ तो आप coolant ला के रख लो, अपना डालते रहो, ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन भाई कभी भी अगर आपको डालना हो ना, अगर ईजी है, अगर आपके पास अवेलेबल है, तो आप इसके अंदर केवल केवल नीचे यानी कि केवल आप जो है कि इसके अंदर coolant ही डालिए, बाकी पानी नहीं डालिए, ठीक है। वो पानी इमरजेंसी के लिए होता है। तो दोस्तों देखिए, अब हम बताते हैं कि इसमें तीन टन forklift में <clears throat> एक साइड में एक बॉटल भी होता है, ठीक है, बॉटल यानी डब्बा डब्बा बना होता है। तो इसमें क्या होता है ना, उस इसमें जो लगा हुआ है वो 500 ग्राम का है, वो रिकवरी होता है, रिकवरी वाटर जो coolant होता है ना उसके अंदर जाता है। जैसे कि आप जब इंजन गर्म होगा तो यहाँ जो इसका जो ढक्कन होता है ना, जो रेडिवाटर होता है, तो उसमें क्या होता है, रेडिवाटर से वो पानी बहुत तेज प्रेशर बनाता है, तो रेडिवाटर के मुंह तक आता है जहाँ से आप पानी डालते हो। तो वहाँ पे क्या होता है ना, वहाँ पे आप देखिएगा अक्सर हर जगह पर लगा होता है, वहाँ पे एक छोटा सा नली टाइप में लगा हुआ पाइप, एकदम नस टाइप में, ठीक है ना, एक छोटा सा पतला सा पाइप लगा होता है, वो सीधा पाइप आता है, एक डब्बा होता है रिकवरी वाला उसके अंदर, ठीक है। तो उसके अंदर जब आएगा तो सारा वहाँ पे इकट्ठा हो जाता है। फिर आप सोचेंगे कि उसके अंदर फिर इंजन में कैसे जाएगा वो, अगर यहाँ पर इकट्ठा हो गया तो जाएगा कैसे। तो जस्ट उसी डब्बे के नीचे देखेंगे आप तो एक और पाइप गया रहता है जो सीधा एकदम से कहाँ गया रहता है, रेडिवाटर के अंदर। तो दोस्तों हमेशा ये बात याद रखिएगा कि एक तरफ से आता है तो एक तरफ से जाता है, ठीक है ना। तो दोस्तों देखिए <clears throat> अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, अगर वहाँ पे पूछता है कि पानी कितना पड़ता है, तो भाई आप लोग कंफ्यूज, मैं बताता हूँ कि कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। वो कंफ्यूज होने के लिए ही पूछते हैं सवाल, ठीक है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए अगर आपको, अगर हमसे कोई पूछे, अगर चलिए मान लीजिए अगर आप हमसे पूछते हैं या कोई मैं कहीं गया हूँ एग्जाम्पल के तौर पे, मैं यहाँ पे आया आपके पास कि हाँ सर मुझे इंटरव्यू देना है, अब मुझसे आप सवाल करेंगे कि ऐसा आप forklift ऑपरेटर हैं? जी सर हम हैं। अगर आप बोलते हैं कि ठीक है इसके अंदर रेडिवाटर के अंदर कितना पानी पड़ता है एग्जाम्पल के तौर पे, तो मैं सीधा यही बात बोलूँगा। अगर मुझसे कोई पूछे तो मैं उसको सीधा यही बोलूँगा, देखिए कंपनियां तो बहुत हैं और जो भी कंपनी की जो forklift आता है, जैसे कि टोयोटा हो गया या हुंडई का हो गया या टीएनसी का हो गया, वो सबका अलग अलग साइज है तीन टन का, ठीक है। किसी में आठ लीटर ही पड़ता है, किसी में दस लीटर ही पड़ता है, किसी में बारह लीटर तक पड़ता है, ठीक। ये हो गया। अगर वो पूछे कि नहीं ये टोयोटा का है, ये कितना पड़ता है, तो बोलिए कि सात से आठ लीटर या दस लीटर ऐसे पड़ता है, इससे ज़्यादा नहीं पड़ता है, ठीक है। ये हमेशा याद रखिएगा आप लोग कि घबराना नहीं है। कभी भी किसी को कोई चीज़ बताते हो ना तो कम से स्टार्ट करो और थोड़ा सा दूर लेके जाओ उसे, यानी आठ से दस लीटर। ऐसा ये तरीका होता है बात करने का, बोलने का, उसको सामने वाला समझ पाए। अगर मैं बोलूँ कि आठ लीटर पड़ता है, वो अब वो जीत पाए, आठ लीटर पड़ता है, हाँ आठ लीटर पड़ता है, यार आठ लीटर नहीं पड़ता है। अब आप बोले नहीं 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 आठ लीटर पड़ता है, ठीक है। तो ये होता है ना, यानी कि <laughs> बवाली सिस्टम होता है, ठीक है। इससे क्या होता है ना कि आप परेशान हो जाते हो। तो भाई मेरे <laughs> हाथ जोड़ता हूँ, कभी भी कोई चीज़ बताना है, कोई चीज़ कोई पूछता है तो उससे बताओ ऐसे आठ से दस लीटर, ठीक है। ये बताओ बाटल समेत, इसके अंदर जो बताया ना रिकवरी बाटल होता है जो छोटा सा, ठीक है, वो मैं दिखा भी दूंगा अभी आपको। तो उस वो सहित, उसको बोलो सहित, इसके सहित, ठीक है ना, यानी बाटल सहित, रिकवरी बाटल सहित आठ से दस लीटर पड़ता है, उसको तुरंत समझ में आ जाएगा, ज़्यादा आपको लंबा खींचने की जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो <clears throat> पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो जगह कहाँ है, और हमेशा बताता हूँ कि इसको उठाने के लिए बहुत सारा forklift में क्या होता है कि यहीं पे लॉक होता है, यहीं पे लॉक होता है बहुत सारे forklift में, ठीक है। इसको बोनट को ऊपर उठाने के लिए बहुत सारे forklift में क्या होता है कि यहाँ पे होता है, यहाँ स्टीयरिंग के पास। जैसे आप इसको हम पुश करेंगे तो पुश करते वक्त ये हाथ आपका एक, यानी ये हाथ आपका लेफ्ट वाला यहाँ लॉक होना चाहिए, और ये जो हाथ है आपका राइट वाला, यानी दाहिना हाथ, वो यहाँ पे होना चाहिए इसके अंदर ऐसे, और ऐसे पुश करके एक हाथ से लेफ्ट वाले को पुश करेंगे और यहाँ से इसको ऐसे उठा देंगे, ठीक है। यहाँ पे एक लॉक होता है सागर टाइप में, वो अपने आप ऑटोमेटिक लॉक होता है, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ कि वो बाटल कौन सा है, क्या है क्या नहीं है, और कहाँ से इसका पानी पड़ता है, ठीक है। पानी इसका ऊपर से पड़ता है, लेकिन रिकवरी बॉटल मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। दोस्तों देखिए यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देता होगा एक, यहाँ पे उस कोने पे, उस कोने पे देखिए वो डब्बा, ये वाला, ये वाला, ये रिकवरी वाटर का है दोस्तों, ठीक है ना, ये रिकवरी वाटर का है, सॉरी रिकवरी वाटर का है, ठीक है। और देखिए छोटा सा है ना इसमें रेडिवाटर, ठीक है, तो इसीलिए इसमें कम पड़ता है। और यहीं से एक लीटर का डब्बा है वो, है ना, ए, हाँ सॉरी यार, मैं आप 500 ग्राम का बोल रहा था, सॉरी सॉरी मेरे से मिस्टेक हो गया है, ठीक है। ये एक लीटर का डब्बा है, यहीं से किसी में 500 ग्राम का होता है, किसी में एक लीटर का होता है। मैं आपसे बताया हूँ कि हर forklift का एक अलग अलग सिस्टम है, ठीक है। तो यहाँ से पानी वगैरह नहीं पड़ता है, ठीक है। अगर डालना चाहें तो यहाँ से भी डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ जगह नहीं है, लेकिन यहाँ पर नहीं पड़ता है, ठीक है। अब मैं बताऊंगा पड़ता कहाँ से है दोस्तों। देखिए पहले मैं इसको नीचे कर दूँ, देखिए जस्ट सीट के पीछे ना यहाँ पे स्क्रू टाइप में लगा होता है, ठीक है। इसको आप ओपन करेंगे, एक सेम वैसे ही इधर भी, इधर भी होता है, ठीक है, यहाँ भी इसको ओपन करेंगे तो जस्ट यहीं पे आपके लेफ्ट साइड में यहीं पे वो, एक मिनट देखता हूँ निकलता है कि नहीं, प्रयास करते हैं हम, अगर निकल गया तो सही है। देखिए दिखाई दे रहा है आप लोगों को, देख सकते हैं आप लोग, देख रहे हैं। तो दोस्तों कैसा कैसा सिस्टम है इसमें, कैसा कैसा पानी पड़ता है, कितना पड़ता है, आशा करते हैं कि आप सभी को जो मैं बताया हूँ समझ में आ गया होगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तों में शेयर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में आके बताएं कि मेराज भाई ये वीडियो कैसा लगा है, कैसा नहीं लगा है, ताकि मेरा मनोबल बढ़े और मैं अच्छी सी वीडियो आपके सामने पेश कर सकूँ। दोस्तों अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कीजिए, ताकि कोई भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care.